नमस्कार दोस्तों, Digital Study for E Channel आपका स्वागत करता है आज हम History of DFC CIL and Indian Railway की जो क्लास हिंदी में लेकर आ रहे हैं उसका क्लास नमबर 6 है और DFC CIL के History की हमने पहले वाली क्लास में पूरी कंप्लेट कर दिया अब History of Indian Railway चलेगा 1832 से लेके 2020 तक जितने भी परिवर्तन रेलवे में किये गया है और कैसे कैसे रेलवे की अस्थापना हुई, कौन सी इंडस्ट्रियर ट्रेन चली, कौन सी पहली ट्रेन थी कब CR रीजन के अंदर कौन से जोन को रखा गया है, कब किसकी अस्थापना हुई इन सब को इस Class 6 में डिसकस करेंगे, अगर आप लोग ने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब ने किया है, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे, क्योंकि ये Class complete होने जा रही है चार और वीडियो आएंगे, दस वीडियो में History of DFC Cell and Indian Railway complete हो जाएगा, कहने का मतलब 24 नंबर, 24 question जो आने वाले हैं आपको, पूरा गपूरा इसमें से फ़स जाएगा पूरा तो मैं guarantee नहीं ले सकता, लेकिन 24 में से 22, 23 question इसमें से आएंगे तो आप लोग focus होके पढ़िये और जादा notes भी नहीं है, क्योंकि मेरी सारी class आप जानते हैं, 10 minute के अंदर ही होती है जादा जादा 7 minute की भी class हो सकती है, 15 minute की भी जा सकती है ये series complete होने के बाद मैं कुछ important question कराऊंगा, मतलब MSQ type के question कराऊंगा, वो 50-60 question होगे उसके भी एक वीडियो की आप लोग देख लिजेगा, ठीक है, तो चलिए अब ज़्यादा समय न लेते हैं, हम अपनी series को सुरू करते हैं तो हाँ, तो आपके screen पर पहले नमर का question ये रहा, तो पहले नमर का question क्या कहता है, कि देख लिए, सबसे पहला भाप से चलने वाला engine किसने बनाया तो आप लोग को पता है, सबसे पहले जो railway engine मनाया था, James Watt ने बताया था, James Watt ने जो engine मनाया था, वो भाब से चलने वाला था, Second number देख ले, World First Underground Railway Station, ऐसा railway station बताईए, जो जमीन के नीचे से होते हुए जाता है, सबसे पहले railway लाने के लिए भारत में कब प्रपोजल दिया था, तो इंडिया की फर्स्ट इंडस्ट्रियल ट्रेन है, कब चली थी, 1837 में चली थी, मदरास में चली थी, उस ट्रेन का क्या नाम था, The Red Hill Railway Station, उसका नाम था, उसकी जो रूट थी, मदरास से चिंत्रा द्रेज ब्रीज तक थी, महलब चिंत्रा द्रेज ब्रीज तक थी, बीलियम एवरी ने इस ट्रेन को बनाया था, इसमें भी इस्टीम इंजन का प्रेयोग हुआ था, महलब भाप से ये चलती थी, ग्रिनाइट को ले जाने के लिए बनाया गया था, किसके लिए बनाया गया था, ग्रिनाइट को ले जाने के लिए बनाया था, इस ट्रेन को बिलियम कॉटन और्थर ने चलाया था, ड्राइबर का जो नौम है, और्थर ड्राइबर था, इस ट्रेन को चलाया था, चले पॉइंट देखे 1845 को गोदावरी नदी के ऊपर बांध बनाया गया जो की राज समुंदरी के निकट है राज समुंदरी का नाम आप लोग जानते होगे हिस्टरी में किसलिए फेमस है ये कमेंड वॉक्स में लिखकर जरूर बताईए और्थर कॉटन के द्वारा ये लाए गया था सबसे जो इंपोर्टन देश था गोदावरी नदी के ऊपर जो राज समुंदरी है वहाँ पर बांध बनाने के लिए इस ट्रेन को लाए गया था अब देखें नेक्स्ट पॉइंट देखें नेक्स्ट क्या करता है कि 1844 में लॉर्ड होर्डिंग ने प्राइ जिमेदारी होगी इस्ट इंडिया कंपणी के ऊपर होगी यह 1844 से स्वें में किया गया था और आठ में 1845 में मद्रास रेलवे स्टेशन की अस्थापना की गई ठीक है एक जून 1845 के आसपास क्या हुआ कि दूसरी इंडिया की सबसे लंबी उस समय की इस्ट इंडिया रेल है नहीं फिर भी हम दोग देख लिते हैं चले नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं नेक्स्ट नमर का पॉइंट आप क्या है अजादी के बाद जो एनर और यार जोन में इस्ट इंडिया रेलवे कंपनी को बाट दिया गया आप लोग सोचे एनर यार जोन जो है क्यों ब परिंसुलर रेलवे एक अगस्ता ऍथा, आफहार उन्चास को बनीती इसे ही वर्तमान में सीया लेजन की नाम से जाने जाता ते की नाम से जो जाने जाता है वो कमझ सा परस और इन शूलर ९ा इसका हेटकॉड़र क्या है बोरी बंदर है सीर जोन की नाम से जो जारने जाता है UP Specifically इस को में सबसे पहली च्परजी वह नाम घरिए और उसका नाम सब्सक्राइब महराज टर्मिनल 2017 में रग दिया गया था देख रहे हैं बोरी वरंदर का कितनी बाद नाम चैंज वहां और मिहां नामें especial braddy महराज टर्मिनल ठीक करिया अब देखेए ने आपने की विक्तोरिया terminal के आपलोगों को पता है मिक्तोरिया radio sriwa jim又 1888 में यह बनना स्टिवन इनने बनाया था है इसके इंजिनेरी कोच बिलियम बेल थे ठीक है चत्रपति सिवाजी महराज टर्मिनस इसे युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में 2004 में सामिल किया गया यह आप सब पूछ सकता कि किस पर सामिल किया तो यार रखे 2004 में मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है ज्यादा पॉइंट नहीं है छोटे-छोटे सेक्षन में लाया हूँ ज्यादा बड़ा क्लास करने से क्या फाइदा हुआ दसवान अमदी के 1891 की बात कता है रूड़की में सोलानी नदी के उपर जल सेतु बनाया गया था थार से क्याओन म प्रोबी कोटल ने बनाई थी यह मोश्ट इंपोर्टेंट नहीं थी इसको आप लोग नेगलेक्ट कर दीजेगा ठीक है अब ग्यारन नुवर्टी के 1852 मद्रास गारेंटेर रेलवे कंपनी बनाई यह भी इंपोर्टेंट नहीं है बड़ 830 वाला मोश्ट इस वी को क्या हुआ था 16 अप्रेल 830 इस वी को सबसे पहली पैसेंजर ट्रेंट चली कहां चली बोरिबंदर से थाड़े की बीच में चली 34 किलोमेटर की दूरी थी बोरिबंदर से थाड़े तक जब चली थी इसमें क्या यूज़ के था ब्रॉड गोश्ट ट्रेक का इसमें 400 यात्री गया थे इस पहले टेरिण में 400 यात्री जो गया थे वो तो भी आईपी होंगे कोई बी नई चीज सड़ चलेगी तो उसमें भी आईपी लोगी तो जाएंगे ठीक है इस ट्रेन को चलते हैं समय कीस्तोपों की सलामी भी दी गई थी इनमें 14 कोश थे और य उसके बाद हम लोग CRM और Economics की class भी लेकर आएंगे उसके ज्यादा वीडियो नहीं होंगे 10 वीडियो में उसको भी complete कर देंगे और बहुत तेजी से हम लोग complete करते जाएंगे इसको एक बाद आप लोग देख लोगे तो आप लोग को lifetime के लिए याद हो जाएगा और exam में अच्छा score करके आएंगे अब आप लोग का यह syllabus complete हो रहा है तो इसलिए आप लोग mock देना शुरू कर दीजेए और mock में देखिए आप लोग के marks कितने बनते हैं तो चलिए अगर आप लोग को यह subject और मेरे notes पसंद आ रहें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए चलिए बाई गुड़नाइट